मेरी तारा को फिर से हो गए हैं क्यूट क्यूट से छोटे छोटे से बच्चे।
तारा अब की बार ज़्यादा बड़ा बैठा हुआ नहीं रहा।
और पता नहीं ये कल से दिख नहीं रही थी कहाँ गई थी, कहाँ कैसे नहीं तो पता नहीं कब हुए, कैसे पता नहीं चला।
चार ही है मुँह। चार ठन क्या मुँह दिखा रहा।
और उसके बाद मुझे लग रहा है कि ये भूखी है।
हाँ। पाँच हैं पाँच।
दो वाइट ब्लैक वाले हैं दो काले वाले हैं दो काले हैं और एक कौन सा है?
एक बिल्कुल काला है अंदर घुसा एकदम काला।
दो
हम्म नीचे इसके दो के नीचे देखो।
कल्लू उसका नाम कल्लू रखेंगे। कल्लू लेंगे उसका उसका लहंगा पहना के।
तारा को रोटी बना के दिए का एक ठेंका भूखी हुए। तारा?
ये मुझे लग रही है बहुत ज़्यादा भूखी। अब हम जा रहे हैं इसके लिए रोटी बनाने के लिए। मैंने सुबह बच्चों के टिफ़िन के लिए आटा साना था तो बिल्कुल थोड़ा सा आटा बचा हुआ है तो उसमें दो रोटियाँ बन जाएँगी और दो रोटियाँ मैं बना लूँगी। लास्ट टाइम मैंने ना इसको गुड़ का और लपसी टाइप की बना कर दी थी, पर उसने खाया नहीं था। तो इस बार मैं सोच रही हूँ कि चलो मैं कुछ अलग तरीके से इसको गुड़ देती हूँ। दो रोटियाँ मैंने बना ली हैं। उसके बाद मैं गुड़ को एकदम मैश कर लूँगी। बारीक बारीक मैंने गुड़ को फोड़ फोड़ लिया है और उसके फोड़ने के बाद अभी मैं देख रही हूँ, पता नहीं वो खाएगी कि नहीं खाएगी, बट मैं ट्राई करती हूँ। दोनों रोटियों के ऊपर मैं डाल दूँगी घी। घी थोड़ा ज़्यादा ही डाल देंगे, मतलब रोटियों में ऊपर एकदम रहे उतना घी और गरम गरम रोटियों में ही गुड़ डाल देंगे। बस ऐसे ही मेरे दिमाग में उपजा ये चीज़ कि उसको थोड़ा गुड़ देंगे तो सही रहेगा। अब इसको अच्छे से घी, गुड़ और रोटियों को अच्छे से एकदम लड्डू बना बना के, गरम है ना तो ईज़िली मिल जा रही हैं। इसको मैंने खूब अच्छे से एकदम मिला मिला के हाथ से दबा दबा के मैश कर दिया है। और ये अब देखो फूटने फूटने लगा है, चूरमा जैसा बनने लगा है। अब मैं यही चूरमा बनाकर उसको खिलाऊँगी, देखते हैं खाती है कि नहीं खाती है, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने इतनी मेहनत की थी और उसने खाया नहीं था। चलिए ट्राई करते हैं।
तारा?
ये लो, ऐसा झाड़ियों पेड़ का झाड़ी के अंदर जाके बैठी है कि हटाने को मैं ये ऊपर से डालियाँ हटा दूँ, लेकिन ये थोड़ा सेफ़ है इस जगह पे।
रुको रुको।
देखो कितनी ज़्यादा भूखी है। अभी मैं और आटा सानूँगी ना तो मैं इसको और ज़्यादा बना के दूँगी। दो मिनट भी नहीं लगे, बेचारी सारा खा गई। ऐसे इसको रोटी ज़बरदस्ती खिलानी पड़ती थी, ये खाती नहीं थी। एक तो पता भी नहीं है ना ये कब से यहाँ पे बैठी हुई है। कल कल तो मुझे ये दिखी ही नहीं। कल मेरे भाई को जाना वाना भी था तो मैं उसमें थोड़ा लगी थी, मैं बिज़ी थी। कल पूजा भी थी बसंत पंचमी की, तो इस वजह से मुझे देखो खा गई।
जल्दी इसने खत्म कर लिया लाओ।
चलो अभी थोड़ी देर बाद मैं फिर से बनाऊँगी। आई होप आप लोगों को ये बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। इन बच्चों के लिए मुझे थोड़ा सा प्यार दे दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Bye bye.